गुद मॉरिंग चितन, मैं समिता बाजबे, आज आपको ट्रॉय बताने जादी हूँ, आटेनी क्राफ्ट आटेनी क्राफ्ट में आज हम लोग क्रिस्मस स्ट्री बनाएंगे चलिए मैं बताती हम आपको क्रिस्मस स्ट्री कैसे बनाएंगे सबसे पहले हम लोग ये स्क्राप बुक से एक पेज निका लेंगे, आपके लापके पास बूट हो तो और ये उज़ कर सकते हैं इस तरह से हम लोग इस पेज देनी और इस पेज को इस तरह से पोर्ड बना लेंगे उसको इस तरह से पोर्ड करेंगे और इसमें हमетиर फैनी कारेटक पेस्ट कर लेँगे पेस्ट करने के बार यह इस तरह से बन जाएगा पिर नीचे सुनमें लोग इसको कटिक विख करने इस तरह से बना लें पिर कूण बन के अब हम लोग एक पेज लेगे ग्रीन कलर का कोई ही आप चाले तो फ्रोलों सीद पेपर लें या पिल अबवर्बेट पेपर लें इतना बड़ा विदाना हो उस साइज का इस तरह से कटिंग कर लें नमबाई में और इसको फोल्ड करते हैं ऐसे और फोल्ड करके इसको छुटा छुटा पीस में कटिंग कर लें ऐसे पूरे को हम लोग कटिंग कर लेंगे। जितना पतला पतला आप कातों के उतना बूटी कुछ बनेगा आपका क्रिस्मस ट्री। इस तरह से में इसको पूरे को कटिंग करेंगे। और कटिंग करने के वाल हमको इसे में पेस्ट भी करना है इसे। इस तरह से लेके। इसे बहुत सारा कटिंग करना है कि पूरे में लगाना होगा हम लोग को तो देखिए ऐसे हम लोग इसको कटिंग करेंगे ऐसा दीखेगा हमारा हम मैं पहले से थोड़ा सा कटिंग करके रखी हूं देखिया इस तरह से तो आप हम लोग पेस्ट करना स्टार्ट करें इसमें हम हम लोग glue लगा देंगे, ऐसे side side में, देखिए, ऐसे side side में, और उसके बार इसमें हम लोग paste करेंगे, एक दम बरावर से paste करना है, इसको, देखिए, ऐसे, इस तरह से हमकर, इस तो paste कर लेगे, और इतना बरावर हो गया, उसके बाद इसको हम लोग इस तरह कटिंग कर लेगे, देखिए, ऐसे बरावर से paste करने के बाद हम लोग इसको काट लेगे, और फिर इसी तरह से हम लोग दूसरा भी, दूसरा तीसरा जितना लगे इसमें, हम लोग ऐसे paste करेंगे, इसमें लगाए आया है को फ्स... ठोड़ा समदबर से यहीं ऐसी तरह से... पेिश्ट करेंगे कि दियान रहे हैं बरावर से पेस्ट करना है ज्यादा बढ़ा ना हूं इस तरह से हमों इसको पेस्ट करके चल जाएंगे जितना धना हूं उतना अच्छा हूं मैं बहुत ज़रा कटिंग करके रखी हूं इसी करीड़ से हमें। इसको पेस्ट करेंगे तरह से हमनों पेस्ट करते चल जाएंगे। आजसे फिर इसको कटिंग करें रखा लेगे . फिर इसके उपर से पेस्ट करेंगें। ज्यादा हो ज्यादा तो फिर उसको भी हम लोग निकाल लेगे ऐसे पेश्ट करते करते हम लोग उपर तब चले जाएंगे देखिए इस तरह से और लास्ट में हम लोग क्या करेंगे इसमें गुलू लगा के लास्ट बार जो बचेगा उसको लोग उपर पेश्ट करते हमें चोटा सा ऐसे उसके उपर में हम लोग इसी तरह से पेश्ट कर लेगे इबन यह हमारा Christmas tree, अब Krishnamas tree में हम लोग star cutting करेंगे, इस तरह से cutting करके, star को भी हम लोग paste कर देंगे इसमें, दिखिया में star cutting करके रखी थी इस तरह से, और इसको हम लोग ऐसे paste कर देंगे, तो यह हमारा उजयागा, beautiful Christmas tree, ओके, thank you children.